So hello everyone, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में आपके लिए लेके आ चुका हूँ माइनक्राफ्ट के Pocket Edition and Java Edition की सबसे बेस्ट ट्रिक। जी हाँ, सबसे बेस्ट एंड सबसे ज़्यादा शानदार टेक्निक। आज मैं आपको बताऊंगा माइनक्राफ्ट की एक ऐसी टॉप सीड जिसके अंदर आपको माइनक्राफ्ट के सबसे ज़्यादा डेंजरस एंड सबसे ज़्यादा मिस्टीरियस वर्ल्ड मिलेंगे। जी हाँ, आज मैं आपको माइनक्राफ्ट की टॉप सीड बताने वाला हूँ जिसके अंदर आपको बहुत ही कमाल कमाल के मिस्टीरियस वर्ल्ड देखने को मिलेंगे। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मुझे एक केव भी दिख रही है। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अगर आप लोग भी वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको माइनक्राफ्ट की Pocket Edition and Java Edition की सबसे बेस्ट सीड बताऊंगा। सबसे बेस्ट सीड, इस सीड के अंदर आप लोगों को मिलेंगे बहुत ज़्यादा डेंजरस मॉन्स्टर। जी हाँ, सबसे ज़्यादा डेंजरस मॉन्स्टर आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही आप लोग इनसे फाइट कर सकते हो और इनसे फाइट लेना मतलब अपने आप को सबसे ज़्यादा डेंजर किलिंग होना है। जी हाँ, चलिए दोस्तों आज की ये वीडियो मैं शुरू करता हूँ और आपको लेके चलता हूँ माइनक्राफ्ट की इस कमाल की एंड धमाकेदार सीड के अंदर। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और वीडियो लाइक कर दीजिए। चलिए दोस्तों आज के वीडियो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आपको एक न्यू वर्ल्ड बनाना है। वर्ल्ड बनाने के लिए आप अपने वर्ल्ड का नाम दे दीजिए। आपको अपनी सीड डालनी है। सीड आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करनी है। जी हाँ, तो आपको सीड डालनी है one nine eight four three seven zero five six two four nine seven eight. आपको ये वाली सीड डालनी है। उसके बाद आपको अपना वर्ल्ड जनरेट करना है और यहाँ पे मैं कुछ देर वेट कर लेता हूँ। तो जैसे ही आप स्पॉन हो जाओगे आपका स्पॉन पॉइंट कुछ इस तरह का होने वाला है। तो सबसे पहले आपको यहाँ से अपने लिए वुड कलेक्ट करना है और यहाँ पे मुझे स्टोन भी दिख रहा है, तो मैं डायरेक्ट आपसे स्टोन के टूल कंप्लीट करके मिलता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ से ढेर सारा स्टोन कलेक्ट कर लिया है और सबसे पहले मैं अपने लिए एक यहाँ पे पिकैक्स और एक एक्स बना लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ से अपना फूड भी कलेक्ट करता जाऊँगा और साथ ही मैं अपनी जर्नी भी शुरू कर लूँगा। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे सबसे पहले हमने एक चिकन को किल कर दिया, साथ ही एक काऊ भी है तो काऊ को भी किल कर, कर लिया है। तो चलिए दोस्तों आज की जर्नी हम शुरू करते हैं। तो मैं इस तरफ चलता हूँ। मैं ऑलमोस्ट दस हज़ार ब्लॉक की जर्नी कंप्लीट करूँगा। इस सीड को मैं दस हज़ार ब्लॉक जो है एक्सप्लोर करने वाला हूँ और पता करूँगा क्या इस वर्ल्ड के अंदर कोई एंटिटी एग्जिट करता है या नहीं। चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू कर लेते हैं।
तो दोस्तों मैं ऑलमोस्ट जो है 4000 ब्लॉक कंप्लीट करने वाला हूँ, लेकिन अभी तक मुझे इस सीड के अंदर ना ही कोई विलेज मिला है और ना ही कोई एंटिटी। तो मैं अपनी आगे की जर्नी कंप्लीट करता हूँ और उसके बाद आपसे मिलता हूँ। तो दोस्तों मैं ऑलमोस्ट 7000 ब्लॉक आगे आ चुका हूँ, लेकिन अभी तक मुझे कोई भी एंटिटी या फिर कोई भी मॉन्स्टर नहीं मिला है। तो मैं अपनी आगे की जर्नी कंप्लीट करता हूँ और साथ 3000 ब्लॉक की जर्नी और बची हुई है मेरी, लेकिन अभी तक मुझे इस सीड के अंदर केवल दो बायोम मिले और ये वाला तीसरा बायोम है। तो मैं अपनी आगे की जर्नी कंप्लीट करता हूँ, उसके बाद आपसे मिलता हूँ। और कोई भी एंटिटी या फिर किसी भी तरह का ग्लिच अभी तक मुझे नहीं मिला है। चलिए दोस्तों आगे की जर्नी कंप्लीट करने के बाद आपसे मिलता हूँ। तो दोस्तों मेरे 10,000 ब्लॉक कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन अभी तक मुझे इस सीड के अंदर कोई भी एंटिटी या फिर कोई भी मॉन्स्टर नहीं मिला है। और मैं आ चुका हूँ ऑलमोस्ट ओशन के अंदर और ओशन मुझे पार बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि मेरी जर्नी कंप्लीट हो चुकी है। तो मैं ये डिसाइड करता हूँ कि इस सीड के अंदर हमारे लेटेस्ट अपडेट में अब कोई भी से भी तरह का ग्लिच नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप लोग ओल्ड वर्जन में ट्राई करोगे तो अब भी ये ग्लिच वर्क करते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।